Combination reaction. Combination means when two or more substances combine to form a single product. जब दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंस या रिएक्टेंट कंबाइन करके एक सिंगल प्रोडक्ट बनाएं, उन्हें क्या कहेंगे हम? Combination reactions. और मेरे बच्चे ये बात ध्यान रखना कि हमारा जो कॉम्बिनेशन रिएक्शंस हैं जनरली या मोस्टली कैसी होती हैं? एक्सोथर्मिक। मोस्टली कैसी हैं ये? एक्सोथर्मिक रिएक्शंस हैं। और दो और दो से ज़्यादा रिएक्टेंट मिलके क्या बनाएंगे? सिंगल प्रोडक्ट बनाएंगे। जिसमें फर्स्ट एग्जांपल देखो मेरे बच्चों, C plus O two equal to C O two, combination reaction, heat release होगा। दूसरा एग्जांपल देखेगा, H2 और O2 equal to H2O, water. अब ये बात ध्यान रखना, अगर आप फॉर्म की बात करते हैं, कार्बन सॉलिड है, ऑक्सीजन गैस है और कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस है, यहाँ वाटर लिक्विड है, ये भी गैस है और ये भी गैस है। जब H2O2 से कंबाइन करेगा तो वाटर बनेगा और हीट रिलीज होगी। थर्ड एग्जाम्पल कह सकते हैं, जब कैल्शियम ऑक्साइड में वाटर मिलाया जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड में जब वाटर मिक्स करेंगे तब क्या बनेगा? CaOH का होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और इसका कॉमन नेम है मेरे बच्चों स्लेक्ड लाइम। क्या नेम है? स्लेक्ड लाइम कॉमन नेम है और, और आईपैक नेम है इसका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और ये कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड को हम कहते हैं, अ, लाइम या क्विक लाइम भी कह सकते हैं। अब ये तीनों रिएक्शंस कैसे हैं? कॉम्बिनेशन है और एक्सोथर्मिक भी हैं। अब हम कुछ एक्सेप्शन बताना चाहते हैं मेरे बच्चों आपको, जो कॉम्बिनेशन होने के बावजूद भी एंडोथर्मिक हैं। समझ में ध्यान रखना, कॉम्बिनेशन रिएक्शन बट एंडोथर्मिक, ये एंडोथर्मिक होंगे। जैसे N2 plus O2 equal to NO and Fe plus S equal to FeS, दोनों में हीट प्रोवाइड करना पड़ेगा तो रिएक्शन एंडोथर्मिक हो गई। रिएक्शन बैलेंस कर सकते हैं, O हमारा 2 है, O 1 है, तो हमने 2 से मल्टीप्लाई किया, NO दोनों बैलेंस हो गए। Fe जब S से करेगा तो क्या बनेगा? आयरन सल्फाइड। <clears throat> क्या बनाएगा? आयरन सल्फाइड, यानी कि बर्न करना पड़ेगा Fe को S के साथ। तब ये FeS का कलर कौन सा मिलेगा? FeS का जो कलर होगा ये ग्रीन कलर मिलेगा, ग्रीन कलर का बनेगा FeS।
अब हम बात करते हैं मेरे बच्चों आपके साथ, कॉम्बिनेशन तो हो गया, अब decomposition reactions के बारे में बात करते हैं। किसके बारे में बात करते हैं अभी हम? Decomposition reactions number two, decomposition reactions. Decomposition का मतलब क्या होगा? जब सिंगल सब्सटेंस स्प्लिट हो जाए, टूट जाए दो या दो से ज्यादा सब्सटेंसेस में, उसे क्या कहेंगे आप? Decomposition. यानी कि सिंगल स्प्लिट का दो या दो से ज्यादा में टूट जाना, When a single substance split into two and more, uh, substances, that is called decomposition reactions कहेंगे उन्हें। अब मेरे बच्चों अभी एक मैंने बात बताई थी, ये decomposition कई तरीके से हो सकता है, हीट से हो सकता है, लाइट से हो सकता है और इलेक्ट्रिक करंट से हो सकता है। अगर ये decomposition हीट से हुआ है तो क्या कहेंगे उसे हम? Thermal decomposition. अभी हमने पढ़ाया था, तो हम सबसे पहले क्या पढ़ा रहे हैं इसमें? Thermal decomposition. Thermal decomposition यानी कि that type of chemical reaction in which single substance split तो हो रहा है प्रोवाइडिंग बाय हीट, यानी किससे टूट रहा है वो? हीट से, हीट प्रोवाइड करने से, उन्हें कहेंगे थर्मल decomposition. एग्जाम्पल देखिएगा, अगर हम कैल्शियम कार्बोनेट को हीट कर देते हैं तो ये कैल्शियम ऑक्साइड में और कार्बन डाइऑक्साइड में टूट जाता है। और एक और बात ध्यान रखना कि decomposition reactions मोस्टली कैसी होती हैं? एंडोथर्मिक, मोस्टली एंडोथर्मिक होंगे, मोस्टली एंडोथर्मिक, यानी कि सिस्टम को हीट प्रोवाइड करना पड़ेगा तभी ये टूटेगा। लेकिन अभी याद होगा मैंने एक्सेप्शन बताया था अभी आपको, याद है या भूल गए? मैंने आपको बताया था कि हमारा जो वेजिटेबल ऑयल का कंपोस्ट में डिकम्पोज होना भी कौन सा है आपका decomposition reaction है, लेकिन एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ये बात ध्यान रखना है हमें। ओके, तो ये हमारा कैसा है? थर्मल decomposition में हमने कहा कैल्शियम कार्बोनेट का कैल्शियम ऑक्साइड में और कार्बन डाइऑक्साइड में। कैल्शियम ऑक्साइड क्या होगा? क्विकलाइम और कैल्शियम ऑक्साइड। और सी ए सी ओ थ्री क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट, या इसे हम मार्बल या लाइमस्टोन भी कह सकते हैं, लाइमस्टोन। और ये कैल्शियम कार्बोनेट भी है और ये हमारा मार्बल का फॉर्मूला भी कैल्शियम कार्बोनेट ही होता है। या लेड नाइट्रेट लें, P B N O three का होल ट्वाइस। अगर हम लेड नाइट्रेट को हीट कर दें तो वह किसमें टूट जाएगा? लेड ऑक्साइड में PbO lead oxide में टूटेगा, NO2 में, और ऑक्सीजन रिलीज हो जाएगी। बैलेंस कर सकते हैं। अब एक बात ध्यान रखना, लेड नाइट्रेट कैसा होता है? व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होता है, व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड है। याद रखना लेड नाइट्रेट क्या है? व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड। जब हीट करेंगे तो क्या बनेगा? लेड ऑक्साइड। लेड ऑक्साइड होता है ऑरेंज कलर, और जब हॉट करेंगे तो ये थोड़ा हॉट में थोड़ा सा ऑरेंज दिखाएगा, लेकिन जैसे कोल्ड हो जाएगा तो थोड़ा सा येलोइश कलर में ये चेंज हो जाता है। ये बात ध्यान रखना। लेड ऑक्साइड कैसा है? ऑरेंज कलर। ये आपका व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड है, ये व्हाइट कलर है। किसका कलर है व्हाइट? लेड नाइट्रेट का। लेड ऑक्साइड ऑरेंज कलर, ध्यान रखना कलर भी, lead oxide orange colour. NO2 और O2 reaction को आप बैलेंस कर लीजिए। बैलेंस करेंगे, याद रखना सबसे पहले हम उसे बैलेंस करते हैं जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स हो। तो O कितना है यहाँ पे हमारा? सिक्स है, थ्री टू जा सिक्स है। एक और बात ध्यान रखना बैलेंस करने से पहले कि हम यहाँ पर देख रहे हैं NO3 का होल ट्वाइस है, होल मतलब NO के साथ टू लगा दिया है हमने, तो हमें याद रखना पड़ेगा इस क्वेश्चन में O कितने हैं हमारे? थ्री टू जा सिक्स है, यहाँ O कितना है? Two plus two four plus one है। तो बैलेंस करने के लिए अगर आप टू से मल्टीप्लाई करें तो हमारे कितने हो गए? अभी आपने देखा O कितने हो गए? टू प्लस टू सिक्स, और लेकिन आपने आपने लेड कितना है? टू, लेकिन लेड भी डिस्टर्ब हो गया, यहाँ पर आपने टू से मल्टीप्लाई किया। जब <clears throat> हमारा लेड टू हो गया तो एन कितना हो गया? टू हो गया। ओ कितने हो गए? थ्री टू जा सिक्स टू जा ट्वेल्व हमारे हो गए। और एन कितना है हमारा? टू है नहीं, यहाँ पे एन हमारा टू है। तो इसको बैलेंस कैसे करेंगे? अब एन, एन कितना है यहाँ पे आपने टू से मल्टीप्लाई किया, टू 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 जा फोर, यहाँ फोर लेके जाएंगे आप, फोर एन ओ टू होगा। देखो रिएक्शन बैलेंस है या नहीं, रिएक्शन बैलेंस हो गया हमारा। ये बैलेंस करने का तरीका हमारा होगा। दूसरा, अगर हम पोटेशियम क्लोरेट को हीट कर दें, के सी एल ओ थ्री, इसको आप अगर हीट कर दें तो किसमें टूट जाएगा? पोटेशियम क्लोराइड में और ऑक्सीजन में टूट जाएगा। हीट प्रोवाइड करने से टूट जाएगा रिएक्शन। और ये रिएक्शन हमारा होता है in presence of catalyst M N O two. Catalyst वो सब्सटेंस होते हैं जो रेट को बढ़ा देते हैं या कम कर देते हैं, लेकिन उनके बिना रिएक्शन का होना पॉसिबल नहीं होता, उन्हें हम कैटलिस्ट कहते हैं। जो रिएक्शन को इंक्रीज कर दे या डिक्रीज कर दे, तो एम एन ओ टू यहाँ पर एक पॉजिटिव कैटलिस्ट है। पोटेशियम क्लोरेट को आपने हीट किया, पोटेशियम क्लोराइड में और ऑक्सीजन में टूट गया। हमें बैलेंस कैसे करना है? ऑक्सीजन कितना है? तीन, ऑक्सीजन कितना है? दो, दोनों को एक्सचेंज कर दे, मल्टीप्लाई, जैसे कहते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ओ थ्री है, यहाँ आपने थ्री से मल्टीप्लाई किया, टू है, यहाँ आपने टू से मल्टीप्लाई किया, ओ हमारा बैलेंस हो गया। अब पोटेशियम के सी एल दोनों टू टू है, यहाँ आपने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, रिएक्शन हमारा बैलेंस्ड हो गया। आगे चलते हैं, ये हमने डिस्कस किया आपके साथ अभी थर्मल डिकम्पोजिशन। दूसरा डिकम्पोजिशन की बात करेंगे हम। थर्मल के अलावा नेक्स्ट कौन सा है हमारा? फोटोलिसिस। नेक्स्ट कौन सा है? इलेक्ट्रोलिसिस। सबको one by one discuss, discuss करना है डिटेल में। <clears throat> Photolysis. Lysis means break down, तोड़ देना या डिकम्पोज कर देना, टूट जाना। Photolysis means in presence of light, ये लाइट के लिए यूज किया जाता है। When a decomposition reaction is carried out in presence of light is called photolysis. यानी कि हमारा किसी कंपाउंड का लाइट के प्रेजेंस में टूट जाना, डिकम्पोज हो जाना क्या कहलाएगा? फोटोलिसिस कहलाएगा। एग्जाम्पल देखो, सिल्वर ब्रोमाइड या silver chloride in presence of sunlight, in presence of sunlight, silver bromide decompose हो जाएगा एजी में और Br2 में, और क्लोराइड होगा एजी में और Cl2 में। तो what is the colour of silver bromide? कैसा कलर है मेरे बच्चों सिल्वर ब्रोमाइड का? White colour. Silver chloride का वाइट कलर। जैसे ही ये सन की लाइट के प्रेजेंस में आएँगे, उसके प्रेजेंस में क्या होगा, इनका कलर चेंज हो जाएगा। सिल्वर किस कलर में चेंज हो जाएगा? ग्रे कलर में। दोनों रिएक्शन में ग्रे में चेंज होगा। एक सबसे बड़ी बात याद रखनी है आपको कि सिल्वर ब्रोमाइड और सिल्वर क्लोराइड का इस्तेमाल ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में इस्तेमाल किया जाता है। अब थोड़ा ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी कब होगी, पहले बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में। उसका जो एक नेगेटिव था उसके ऊपर कोटिंग होता था सिल्वर ब्रोमाइड का और सिल्वर क्लोराइड का, इसलिए हम उसको डार्क रूम में हम उसको, अ, डेवलप करते थे रील को। क्यों कि जैसे ही लाइट के प्रेजेंस में आएगा ग्रे कलर हो जाएगा, नेगेटिव खराब हो जाता था हमारा पहले। तो ये बात जरूर याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लेता है कि सिल्वर ब्रोमाइड और सिल्वर क्लोराइड का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, याद रखना ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी में। क्लियर है मेरे बच्चों? नेक्स्ट अब हम डिस्कस करेंगे आपके साथ इलेक्ट्रोलिसिस। इलेक्ट्रोलिसिस अभी मैंने कहा था electro means in presence of electro, electro और लिसिस दो चीजें हैं यहाँ पे। इसका मतलब क्या है? इलेक्ट्रिक करंट। क्या मतलब है मेरे बच्चों? इलेक्ट्रिक करंट और लिसिस तो अभी आपने मेरे साथ पढ़ा है ऊपर, अब आपके साथ पढ़ा है मैंने अभी आपको। ब्रेक डाउन, किसी कंपाउंड में अगर इलेक्ट्रिक करंट पास किया जाए तो वो टूट जाएगा। The decomposition of substance by passing electricity या by passing electric current is called electrolysis. कैसे देखिएगा, हमने वाटर लिया, वाटर मॉलिक्यूल में आपने क्या किया मेरे बच्चों, इलेक्ट्रिक करंट पास किया, तब वाटर टूट जाएगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में। यहाँ वाटर क्या है, लिक्विड है, टूट गया।
लेकिन एक बात ध्यान रखना, जब इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तब हमारा जो H2 और O2 जो टूटेगा, एक एनोड पे जाएगा और एक कैथोड पे जाएगा। ये बात जरूर याद रखना है। लेकिन एक बात देखिएगा, ऑक्सीजन कहाँ जाएगा, एनोड पे जाएगा या कैथोड पे जाएगा? उसके लिए पुरानी फिल्म का गाना याद रखना, ओए ओए। त्रिदेव एक फिल्म आई थी बहुत पहले, आपको नहीं पता होगा इस बारे में, उसमें नसीरुद्दीन शाह और आपका सन्नी देओल और जैकी श्रॉफ थे, ओए ओए। तो ओए से मिल क्या रहा है? ओए, ओ मतलब ऑक्सीजन, ए मतलब एनोड। ऑक्सीजन कहाँ डिपॉजिट होगा? एनोड पे डिपॉजिट होगा। ऑक्सीजन तो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है, तब एनोड कैसा होगा? नेगेटिव के पास, नेगेटिव कहाँ जाएगा? पॉजिटिव के पास। तो ये बात भी आपको पता चलेगी कि हमारा एनोड कैसा है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है। जब आपको पता चली गया कि ऑक्सीजन एनोड पे जाएगा तो हाइड्रोजन कहाँ जाएगा? कैथोड पे जाएगा। वन गेट वन फ्री का ऑफर है, अगर एक याद हो गया तो दूसरा अपने याद हो जाएगा। अगर ऑक्सीजन एनोड पे जा रहा है तो हाइड्रोजन कहाँ जाएगा? कैथोड पे जाएगा। ये सारी बातें याद रखनी होंगी। अब अगर इसका आप डायग्राम बनाना चाहें तो मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा आपको आइडिया देता हूँ उसके बारे में। ये हमने एक बीकर लिया और बीकर में हमने दो इलेक्ट्रोड्स लगा दिए, ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड्स, और इनको हमने सेल या बैटरी से कनेक्ट कर दिया। ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, तो ये बात पता ही है कि पॉजिटिव वाला एनोड होगा और ये नेगेटिव वाला क्या होगा, कैथोड होगा। इसके अंदर हमने वाटर फिल कर रखा है, वाटर। तो अब इसको ऊपर हमने दो टेस्ट ट्यूब रख दी। तो यहाँ जो बबल्स मिलेंगे वो किसके मिलेंगे, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के। रिएक्शन को बैलेंस करना, H हमारा टू है, H टू है, O हमारा टू है, हमारा तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो टू टू जा फोर हाइड्रोजन हो गए, यहाँ पे two H two, two H two plus O two. तो आप देख रहे हैं हाइड्रोजन का वॉल्यूम डबल है। तब अभी मैंने बताया था, याद होगा, ऑक्सीजन कहाँ जा रहा है, एनोड पे। यहाँ पे कौन आएगा, ऑक्सीजन, और यहाँ पे कौन आएगा, हाइड्रोजन कैथोड पे डिपॉजिट होगा। लेकिन हाइड्रोजन का वॉल्यूम ऑक्सीजन के वॉल्यूम का डबल होगा। यहाँ पे कौन सा गैस है, कैथोड पे कौन होगा, हाइड्रोजन, और यहाँ क्या होगा, ऑक्सीजन। तो हाइड्रोजन गैस का जो वॉल्यूम होगा वो डबल होगा इन कंपैरिजन टू ऑक्सीजन। ये बात भी आपको याद। एक छोटी सी बात और याद रखना मेरे बच्चों, जो कि बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट हमारा फैक्ट है कि हमारा जो फेरस सल्फेट है उसका फॉर्मूला मैं नोट में लिख देता हूँ, एक नोट याद रखना इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। सबसे बॉटम टॉप पे लिखता हूँ मैं, कि हमारा जो फेरस सल्फेट है उसका फॉर्मूला होता है F E S O four. Actually उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है फेरस सल्फेट का F E S O four into seven H two. ये क्रिस्टल है। अगर हम इन्हें हीट कर देंगे, क्या लिखा है मैंने, फेरस सल्फेट क्रिस्टल्स। कलर कैसा है इनका? ग्रीन कलर है। कैसा कलर है मेरे बच्चों? Green colour. जब आप हीट करेंगे तो ये सेवन मॉलिक्यूल्स वाटर के लूज कर जाएगा और वाटर लूज करने से फेरस सल्फेट का जो कलर होगा वो क्या होगा? वाइट कलर हो जाएगा।